ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भाग्यशाली और गुणवान स्त्री के लिए हमारे ऋषियों ने कुछ श्लोक लिखे हुए हैं। एक नहीं है, बहुत सारे श्लोक हैं। आज हम विस्तृत जानकारी लेंगे एक श्लोक के बारे में, जिसके अनुसार आप योग देख पाएंगे। आपको समझ में आएगा कि, कि आपकी कुंडली में या आपके आने वाले जीवन साथी की कुंडली में इस तरह के योग हैं या नहीं हैं। आपकी कुंडली में अगर ये योग हैं तो आपका विचार, व्यवहार, स्वभाव किस तरह का होगा और जीवन कैसे भाग्यशाली रहेगा, ये आज हम डिटेल में देखते हैं विद रियल लाइफ एग्जाम्पल्स। मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। सीधा योग की बात करते हैं जो ऋषि लिख गए हैं। ऋषियों ने इस भाषा में लिखा है कि अगर किसी स्त्री की, यानी ये कुंडली होनी चाहिए, पहली बात किसी स्त्री की जन्मपत्री होनी चाहिए, फीमेल की, और उनका लगन और राशि सम में है तो वो बहुत ही सौभाग्यशाली मानी गई हैं, गुड क्वालिटीज से भरी हुई मानी गई हैं। वो जहाँ रहेंगी लाइफ में आगे ही आगे बढ़ेंगी। उनके जीवन के कारण उनके कांटेक्ट में आने वाले लोगों में भी बढ़ोतरी होगी। वो खुद भी बहुत गुणवान होंगी। मल्टी पर्सनैलिटी, यानी कहने का मतलब एक नहीं बहुत सारी पर्सनैलिटी उनमें मिक्स होंगी, साथ के साथ बहुत सारी क्वालिटीज़, किसी भी फील्ड में रहे नई नई चीज़ें सीख सकेंगी। जीवन में धन उनके पीछे पीछे चलेगा। इसी को तो सौभाग्यशाली कहते हैं। अपनी डेस्टिनी उनका हेल्प करेगी। अब देखिए, ऋषियों ने तो ऐसा लिख दिया, पर ऐसा इसका मतलब ये नहीं है कि शास्त्र को आप एज it is उठा के समझ लें। इसलिए मैं रियल लाइफ एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा कि इसका सही में मायने थोड़े थोड़े कैसे बदल जाते हैं या किस तरह से अप्लाई होती है हमारे शास्त्र, हमारी कुंडली पर। पहले रूल दूसरा भी देख लेते हैं। ऋषियों ने लिखा है कि अगर आपका लगन और राशि विषम में है, अभी मैं आपको बताऊंगा लगन राशि क्या है किस हिसाब से, ठीक है। पहले रूल देखिए, लगन और राशि विषम में है यानी इनमें है, तो थोड़ा सा आपके अंदर स्त्रीत्व का विचार व्यवहार कम हो जाएगा। पर इसका मतलब थोड़े ना पुरुष हो जाएंगे। लोग इसका बहुत गलत मतलब निकालते हैं और शास्त्र को मजाक बनाने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं है। ऋषियों का मतलब यह है कि वो जो सौम्यता है वो थोड़ी कम हो जाएगी, जीवन के प्रति फाइटिंग स्पिरिट ज़्यादा आ जाएगी, थोड़ा कठोर निर्णय ले पाएंगे, इतना विनम्र स्वभाव नहीं रह पाएगा। समय के अनुसार अपनी नम्रता को कम करना सीखेंगे। फाइटिंग, समाज के अंदर आगे बढ़ना। और देखिए ना, कभी-कभी कुछ ऐसा होता है कि लोग स्त्रियों के साथ गलत व्यवहार करते हैं, उन पर एक तरह का दबाव बना के रखते हैं। पर अगर विषम राशि वाली है तो ऐसा दबाव बनाएगी इंसान पूरे दब जाएगा, ठीक है ना। एग्जाम्पल से भी समझेंगे इस बात को। अच्छा, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपका लगन मिश्रित हो, यानी लगन इवन में हो राशि ऑड हो, या राशि इवन में हो लगन ऑड हो, तो ऋषियों ने लिखा है आप पर मिश्र यानी मिक्स इफेक्ट पड़ेगा आपके नेचर पर, आपके सौभाग्यशालीपन पर, आपके गुणों पर। वो भी कैसे रहेगा? ऐसा हो सकता है कि आपका लगन तो टू हो, टू कैसे लिस्ट में देख रहे हो ना, लगन वृषभ है, राशि धनु है, तो उसका इफेक्ट कैसे होगा, क्या इफेक्ट आएगा, ठीक है ना। यानी उसका इफेक्ट ये होगा कि आप में इसके भी गुण आ गए और इसके भी गुण आ गए, और साथ के साथ इन गुणों में एक इफेक्ट में चेंजेस आ गए कि आप में मिस इफेक्ट हुआ कि आप में स्त्री तत्व भी काफ़ी है और ज़िंदगी के प्रति कठोरता भी काफ़ी है। सिर्फ ऐसे ही नहीं कि शाइनेस ही रखनी है, शर्माना ही है, क्योंकि सिर्फ इवन के अंदर क्या होता है, वो जो शर्म का गहना पहने रहते हैं, कई बार यही कहा जाता है ऋषियों के अनुसार कि जो शर्म का गहना पहने हुए हैं वो इवन में आते हैं। पर आपने कई बार देखा होगा ना कि स्त्रियों को घर में ही रखने की प्रथा कुछ जगहों पर इस तरह से रहती है। तो जो घर में रह लेती हैं, चुपचाप सुन लेती हैं, सह लेती हैं, बहुत सहनशील मानी जाती हैं। अच्छा बुरा मुझे नहीं पता, मैं सिर्फ एनालिसिस कर रहा हूँ। उनके जन्म कुंडली के अंदर लगन और राशि इवन होते हैं। इस बात को ना एग्जाम्पल से सीधा सीधा समझ लेते हैं। जैसे अब एक एग्जाम्पल लेता हूँ जिसके अंदर यह है कि यहाँ पर लिखा है नंबर फाइव, आपकी जन्मपत्री में मान लीजिए, जब यहाँ फाइव होगा ना तो दर्शकों यहाँ पर इलेवन ही होगा और कुछ नहीं होगा, ये फैक्ट है, ठीक है। कुंडली इसी तरह से तैयार होती है। और ये लिखा है चंद्रमा, या इंग्लिश में लिखा है एम ओ मून, ठीक है। तो कहने का मतलब ये रूल कौन सा अप्लाई हुआ, इनका पाँच नंबर लगन रहा और ग्यारह नंबर भी राशि रही, क्योंकि चंद्रमा जिसमें होता है वो राशि होती है। तो दोनों ही क्या है, पाँच और ग्यारह ऑड यानी विषम। अब ऋषियों की माने तो वो ये कह रहे हैं कि इनमें स्त्री तत्वपन कम हो जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, मैं जिसकी ये कुंडली लगा रहा हूँ उनका नाम और चीज़ें उजागर करे बिना आपको उनके बारे में कुछ बता देता हूँ, क्योंकि विषम तत्व बड़ा कहने का मतलब इन्होंने अपनी ज़िंदगी में सही में बहुत कठोर डिसीजन लिए हैं। ये जिस महिला की कुंडली है उसने अपनी ज़िंदगी अकेले बिताने की हिम्मत करी है। उसने अपनी ज़िंदगी में बचपन से लेके अपनी काफ़ी एज तक सब कुछ अकेले करने का हिम्मत रखा है। समाज के लोगों से लड़कर जीत कर आगे बढ़ी है ऐसी लड़की। क्यों? क्योंकि उसके योग ऐसे हैं। एक महिला की कुंडली में जब ऐसा योग आता है तो कहने का मतलब विषम स्थितियों के अंदर, खराब स्थितियों के अंदर भी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की ताकत रखती है। ये एक्चुअली में ऋषि कहना चाह रहे हैं। ये अपने करियर के अंदर शुरुआत में इन्होंने जॉब बहुत अच्छी करी और बाद में अपना करियर, अपना काम शुरू किया। अपना काम मतलब जीवन में आगे बढ़ के, बहुत मुश्किल काम होता है ना अपना काम शुरू करना। इसलिए ऋषि कह रहे थे विषम है तो पुरुष तत्व, यहाँ पुरुष तत्व का मतलब ये नहीं होना है पुरुष हो गई, ये तो कोई मतलब नहीं बनता।
मतलब यही बनता है कि उनके अंदर और फाइटिंग स्पिरिट आ गई। ये तो समाज में मजाक बना के रख दिया है कि स्त्री तत्व और पुरुष तत्व का मतलब अलग अलग, इस तरह अजीब सा बात यह है कि शास्त्र क्या कहना चाह रहे हैं। शास्त्र ये कहना चाह रहे हैं उनमें कमाई का, लड़ाई का, फाइट करने का, कॉम्पीट करने का, जीवन में आगे बढ़ने का, लोगों को जवाब देने का, एग्रेसिव भी होने का, असर्टिव भी होने का, स्पष्टवादी होने का, वो फीचर आ जाते हैं। तो ये बात हुई विषम की। एक दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ रियल लाइफ का। अभी मैं सिंपल सीधे ऐसे ही एग्जाम्पल ले रहा हूँ। अब मैं लेता हूँ मान लीजिए इवन का। कहने का मतलब ये जो जंगा होती है ना, ये जो बॉक्स होता है दर्शकों, इसको हम लगन बोलते हैं। इसलिए यहाँ चार लिखा है तो चार लिस्ट में से देखो चार क्या है, क्या लिखा है, कर्क। कहने का मतलब इनका कर्क लगन है। यहाँ चार है तो यहाँ दस आएगा। और बाई चांस मैं मान के चल रहा हूँ कि चंद्रमा यहाँ है, कहीं भी हो सकता है। इस एग्जाम्पल में मैं जिनका मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ ना, उनका चंद्रमा यहाँ था। तो क्या रहा, कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है, चार दस इवन में आ गए, यानी इनका लगन भी सम है, इनकी राशि भी सम है, तो स्त्री तत्व ज़्यादा हो गया। और यही सच भी है इनके जीवन में। जिनकी जन्मपत्री मैंने यहाँ लगाई है, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सेक्रीफाइसेस करे हैं। प्रेम विवाह किया इन्होंने, इनके पति ने तलाक मांगा, दे दिया। इनके बच्चे इनका साथ छोड़ के जाने को तैयार थे, ठीक है जहाँ जाना है चले जाओ। अपने बच्चों को सब कुछ दिया, धन संपत्ति, अपनी पूरी की पूरी धन संपत्ति बच्चों को दे दी। बात दुर्भाग्य सौभाग्य की नहीं है, बात यहाँ पर सिर्फ इतना हो रहा है कि ये इस तरह से सौभाग्यशाली थी कि अपने परिवार के लिए बड़े सौभाग्यशाली रही। फिर जब ज़िंदगी ने, लोगों ने इन्हें परेशान किया, इन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया। अपने करियर के अंदर स्त्री तत्व होने का मतलब थोड़ा है काम नहीं करोगे, ऐसा करियर स्टार्ट किया जिसके अंदर बहुत नाम कमाया। जी हाँ, अपनी फील्ड में इतना नाम कमाया कि लोग इनसे कहीं ना कहीं बहुत सलाह लेने आते थे। इनका डिसीज़न ऐसे होते थे कि एकदम सटीकता के साथ प्लानिंग करती थी और अपना सटीकता के साथ कार्य करती थी। यही बात है जो ऋषि कहना चाह रहे हैं कि आप में इवन सम तत्व आ गया ना, सम राशि सम लगन आ गया। कहने का मतलब स्त्री तत्व बढ़ने का मतलब ये है कि आप एक ऐसी महिला हैं जो एक तरीके से जीवन को, नेचर को आगे बढ़ा रही हैं। पृथ्वी क्या है? पृथ्वी एक ऐसा गर्भाधारण है जिस पर सारी चीज़ें बढ़ रही हैं जीवन में। तो ये भी अपने साथ रहने वाले हर व्यक्ति को साथ लेके चलें, जीवन को आगे बढ़ाया, अपनी बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन खड़ी करी और लाखों करोड़ों की टर्नओवर है इनकी ऑर्गेनाइजेशन की, और फाइनली बहुत ज़बरदस्त नाम कमाया। तो ऐसा नहीं है ना कि स्त्री तत्व वाले घर में ही रहेंगे, ये बेकार की बातें हैं। सही तरह से समझने के लिए मतलब ही यही है कि आपको देखना उनकी नेचर में क्या है। और एग्जाम्पल लेते हैं।
अब मान लीजिए कोई स्त्री हैं जिनका यहाँ पर नंबर थ्री है, तो यहाँ पर थ्री होने का मतलब क्या रहा? पहले तो ये देख लो कि लगन कौन सा रहा उनका, लगन विषम में रहा, नंबर थ्री। नंबर थ्री मतलब मिथुन लगन हो गया, जो लिस्ट से आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। इनकी जो राशि है ना, उनकी राशि जो है ये है, ये मतलब आप देखो लिस्ट से खुद, चंद्रमा नंबर चार में है, कर्क राशि। एग्जाम्पल को रूल पे अप्लाई करके देखो, तीन मतलब विषम, चार मतलब सम। कहने का मतलब तीसरा योग अप्लाई हो गया जो ऋषियों ने लिखा है कि इवन प्लस ऑड, इनके अंदर दोनों फीचर्स हैं। अब इसको एनालाइज कैसे करें, अपनी ज़िंदगी में कैसे अप्लाई करके देखें। लगन तीन है, लगन विषम है, यानी शारीरिक क्षमता बहुत ज़्यादा है, चाहे वो एक्सीडेंट हो, चाहे वो फाइटिंग स्पिरिट हो, इवन चाहे मार पिटाई भी करनी हो तो भी बड़ी ताकत रखती हैं और रखती हैं सही में। मैं जिनकी रियल लाइफ एग्जांपल की कुंडली लगा रहा हूँ, रियलिटी में उनका नाम तो उजागर नहीं कर सकता, पर सच्चाई ये है कि इनकी फाइटिंग स्पिरिट बहुत तगड़ी है। शरीर के प्रति इतनी ताकत है, बड़ी से बड़ी बीमारी को पीछे छोड़ा ही है ज़िंदगी के अंदर। इतनी बीमारियाँ इनके शरीर में लगी, पर कभी कोई देख के नहीं कह सकता कि इतनी बीमार रही हैं। पर अब इसकी बात करें, इसका क्या इफेक्ट पड़ा? ये चार है, सम हो गया, शांत हो गया, स्त्री तत्व ज़्यादा आया। अब ये थोड़ा इसको ऐसे देखें तो इसका मतलब ये रहा इनकी वाणी, इनका धन, ये सौभाग्यशाली इस एंगल से है कि ये जहाँ रहती हैं वहाँ पर धन थोड़ा बढ़ता है, पर वाणी के एक्सपेक्ट में ऐसा इफेक्ट आ गया कि जो मुंह में आया वो बोल दिया। क्यों? इफेक्ट ऐसा है इवन के कारण कि कई बार इतना इमोशंस दिखा देती हैं, इतना इमोशनल स्ट्रक्चर तैयार कर देती हैं अपने आसपास कि समता आ जाती है, इवन आ जाता है और लोग इन्हें इमोशनल फूल बना के चले जाते हैं। शरीर ताकत रखता है, मन ऐसा है जो बार बार दुखी हो जाता है। मन के कारण लोगों के साथ अपना सहयोग बनाने में थोड़ी दिक्कत आती है, पर शरीर के कारण अपना कॉन्टैक्ट्स बड़े अच्छे बना लेती हैं। दोनों बातें अंतर हो गई ना। तो ये है इवन प्लस ऑड का इफेक्ट। ये जिसकी कुंडली है वो कानून के दायरे में बहुत अच्छा करियर बना के बहुत अच्छे लेवल पर अर्निंग कर रही हैं और स्ट्रगलिंग लाइफ शुरुआत में रही, पर बाद में अपनी लाइफ को इन्होंने स्टैब्लिश किया। यानी ये इफेक्ट है इवन प्लस ऑड का। और एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। अब मैं एक हाउस वाइफ का एग्जाम्पल आपके लिए लेके चल रहा हूँ, जिन्होंने सही में करियर में कोई जॉब या अर्निंग कभी कुछ नहीं किया। इनका नंबर वन लग्न है और नंबर थ्री इनकी राशि है, यानी मेष लगन है और मिथुन राशि है, जो आप लिस्ट से आसानी से देख सकते हैं। कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है? वन और थ्री विषम, यानी इनका दोनों चीज़ें ऑड ही हैं, वन और थ्री। अब ये गृहिणी रही, घर में रही हमेशा, कभी कोई करियर नहीं किया, कभी कोई जॉब नहीं किया, पढ़ाई भी इतनी ज़्यादा नहीं करी। अब लोग कहेंगे इसका विषम इफेक्ट क्या रहा? इसका विषम इफेक्ट ये रहा कि ये जहाँ रहती हैं इनकी चलती है, बड़े अच्छे से मैनेज करती हैं। हिम्मत नहीं घर के अंदर कोई इनकी बात को टाल जाए, यानी विषम। अब कोई कहेंगे कि पुरुष, पुरुष नहीं, बात यही है विषम की, सम नहीं विषम, ऑड, अलग तरह की ताकत और एनर्जी आ जाती है उसके अंदर। बड़े कठोर निर्णय ले पाती हैं, बाद में चाहे उससे पॉजिटिव नेगेटिव जो भी इफेक्ट आए। सौभाग्यशाली भी हैं, पर अपने सेहत पर बहुत ज़्यादा झेलती हैं, क्योंकि यहाँ पर मेष लगन आया। पर मन इतना पक्का है, इतना जिद्दी है कि जहाँ लग गए वहाँ पर वो काम करना ही करना है। विषम, ये क्वालिटी है विषम की, ठीक है ना। तो इसीलिए इसी तरह से चीज़ें इसमें बदलती हैं। और एग्जाम्पल लेते हैं इसके अंदर हम कि और रियल लाइफ एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। नंबर टेन लिखा है, यानी कि इनका लगन मकर हो गया, ठीक है ना, सम में आ गया लगन। राशि इनका चंद्रमा ना यहाँ लिखा हुआ था, जिनके जन्मपत्री में चंद्रमा यहाँ पर है, तो यहाँ पर जिनका लगन टेन होता है उनका यहाँ थ्री आता ही आता है। आपके जन्मपत्री में ऐसा ही होगा अगर आपका यहाँ नंबर टेन है तो। तो उनकी राशि कौन सी हो गई? मिथुन। कौन सा श्लोक अप्लाई कर रहा है, कौन सा रूल अप्लाई कर रहा है इनके ऊपर? टेन मतलब इवन, थ्री मतलब ऑड, यानी इनमें स्त्री तत्व भी है और पुरुष तत्व भी है। अब ये किस तरह से, इसका मतलब क्या निकालें? लगन शरीर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी हैं, मॉडलिंग तक करने का दम रखती हैं, करा नहीं करा नहीं, पर पर्सनैलिटी इतनी अट्रैक्टिव है कि ब्यूटीफुल पर्सनैलिटी जिसे हम कह सकते हैं, जिसे हम कहते हैं कि इंसान भगवान ने अपने हाथ से बनाया है, कुछ ऐसा समझिए, इसके कारण ऐसा रहा। अब यहाँ पर ये विषम में आ गया राशि, यानी मन दुखदाई हुआ, ये जगह कहीं ना कहीं कंपटीशन का हुआ। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ अपने बलबूते आगे बढ़ी हैं, मॉडलिंग में जा सकती हैं, नहीं गई अपने परिवार के कारण, कहाँ गई? टीचिंग में गई। पर टीचिंग से भी इतनी अच्छी लैंग्वेज और कंपटीशन करी कि एक बहुत अच्छी गवर्नमेंट जॉब के अंदर है। कहने का मतलब फाइटिंग स्पिरिट इनकी बहुत तगड़ी है। इनके जीवन में कुछ ऐसी दुर्घटनाएं हुई इनके जीवन साथी को लेके जिसके कारण इनके जीवन में बहुत उथल पुथल हुई, पर घबराई नहीं। क्यों नहीं घबराई? इसके कारण नहीं घबराई। वहाँ उसने इन्हें भाग्यशालीपन ये दिया कि इनकी ज़िंदगी में कमाई की कभी कमी नहीं रही, अर्निंग की कभी कमी नहीं रही, पैसे की कभी कमी नहीं रही, जॉब इनके पास हमेशा रही। यहाँ पर इसने ये हिम्मत दी कि ज़िंदगी के प्रति लड़ने की क्षमता हमेशा रही। कहने का मतलब विषम परिस्थितियाँ, विषम में होने के कारण आप में चीज़ों के प्रति फाइटिंग स्पिरिट आ जाती है, जो मैं बार बार समझाना चाह रहा हूँ। तो कहने का मतलब ये रहा कि ये श्लोक हमें ये बताता है कि अगर किसी महिला पक्ष के अंदर, उनकी कुंडली के अंदर सब कुछ सम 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 में है, क्या लगन और राशि सम में है, तो उनके अंदर इमोशनल फैक्टर ज़्यादा आ जाएगा। शायद वो अपने करियर में भी इमोशनल रहें, थोड़ी सहनशील रहें, थोड़ी शांत रहें, थोड़ी विनम्र रहें। पर अगर सब कुछ ऑड ऑड है तो इसके बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा, या ऑड और इवन या इवन प्लस ऑड का मिक्स है तो कहने का मतलब दोनों फीचर आ जाएंगे। तो इसीलिए सिर्फ ब्लंटली उठा के रूल को ये मत देखो कि वो स्त्री हो गया वो पुरुष हो गया, ऋषि ऐसा नहीं कहना चाह रहे थे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको अगर इसमें कोई डाउट है ना, कमेंट करके बोलिएगा, मैं डेफिनेटली आपको आपकी बात का रिप्लाई दूंगा। Thank you so much.